Everyone, welcome back to my channel and happy Sunday to everyone. As you know, आज मैं हैप्पी संडे इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि आज टीचर्स के लिए एंड बाकी भी कैंडिडेट्स जो नॉन टीचिंग पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं लाइक एडमिन, तो आज हैप्पी संडे होता है क्योंकि आज के दिन बहुत अच्छी अच्छी जॉब वैकेंसीज देखने को मिलती है, चाहे हम टीचिंग की बात करें चाहे हम नॉन टीचिंग की बात करें। सो, आज हम डिस्कस करेंगे 17 नवंबर 2024 की वैकेंसीज़ के बारे में, चाहे टीचिंग हो चाहे नॉन टीचिंग वैकेंसीज़ हो। खास बात यह है इन वैकेंसीज़ की इसमें वॉक इन इंटरव्यू का भी आपको मौका मिलेगा। वॉक इन में आपको क्या होता है, एप्लीकेशन फॉर्म भरना नहीं होता है। जैसे कि हम हर एक स्कूल में जाते हैं, 100-200 रुपये का एप्लीकेशन फॉर्म होता है, हम वो भरते हैं, लेकिन अगर हमारा फॉर्म, हमारी प्रोफाइल, हमारा डेटा उनको पसंद नहीं आता है मैनेजमेंट को, तो हमें जनरली कॉल नहीं आती है। लेकिन इसके अंदर ऐसा होता है, वॉक इन इंटरव्यू के अंदर आप डायरेक्टली अपने सीवी को लेके स्कूल में पहुंच सकते हैं फॉर the interview, और आपके सिलेक्शन के भी बहुत अच्छे चांसेस होते हैं और एक दिन के अंदर अंदर ही अंदर अंदर ही सब कुछ फाइनल हो जाता है। एक चीज़ का आप एक और ध्यान रखेंगे, जब भी आप लोग टीचिंग जॉब के लिए अप्लाई करेंगे, आपको पता है कि हम प्राइवेट में अप्लाई कर रहे हैं, तो हमेशा अपने सब्जेक्ट की नॉलेज बहुत अच्छी रखनी है, चाहे PRT के लिए कर रहे हैं, चाहे TGT, PGT, NTT, तो आपको अपने नॉलेज सब्जेक्ट का होना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि अगर वॉक इन इंटरव्यू नहीं होता है, जनरली हम एप्लीकेशन फॉर्म भरते हैं तो सारा प्रोसीजर किया जाता है। लाइक सबसे पहले रिटन टेस्ट होता है जाते ही, उसके बाद आप लोगों को एक डेमो टीचिंग कराने को बोल दिया जाता है, डेमो टीचिंग होती है 15-20 मिनट की, एंड उसके बाद आप लोगों का अगर रिटर्न अच्छा होता है और आपका डेमो पसंद आता है तभी आप लोग इंटरव्यू तक पहुंच पाते हैं। लेकिन वॉक इन इंटरव्यू में ये सब नहीं होता है। वॉक इन इंटरव्यू में डायरेक्टली आप लोग प्रिंसिपल के रूम में होते हैं फॉर the interview. देखते हैं हमारी कौन कौन से स्कूल की आज वैकेंसीज आई हैं और कौन कौन से सब्जेक्ट की वैकेंसी है। देख लेते हैं हमारी सबसे पहली वैकेंसी जहाँ पे आपका वॉक इन इंटरव्यू है। तो ये वैकेंसी जो है it is from Mamta modern senior secondary school Vikaspuri. ये आपका स्कूल एच ब्लॉक विकासपुरी में है। आपको कोई एप्लीकेशन वगैरह नहीं करनी है, डायरेक्टली अपने रेज्यूमे के साथ, अपने लेटेस्ट सीवी के साथ कल 18 तारीख को वॉक इन इंटरव्यू है इसका। पहले 14 तारीख को था, मतलब परसों था, और अब कल इंटरव्यू है क्योंकि आपको पता है कि गुरु नानक जयंती आ गई, then Saturday Sunday हो जाता है। तो आपका जो ये पोस्ट है it is for the post of PRT science, western dance teacher, Indian classical dance teacher, digital and graphic designer, ये सारी की सारी वैकेंसीज आई हैं। तो आप लोगों को कल, अगर आप लोग चाहते हैं, आप विकासपुरी के रेजिडेंट्स हैं या आसपास रहते हैं, तो आपको डेफिनेटली जाना चाहिए कल इंटरव्यू के लिए। नेक्स्ट वैकेंसी जो है it is from Crescent school Delhi. ये आपका स्कूल जो है अपोजिट मेट्रो पिलर है, नंबर 200 मौजपुर दिल्ली। इसमें बेसिकली आप लोगों की म्यूज़िक टीचर की वैकेंसी आई है। मैं आपको दिखा देती हूँ आपको कैसे अप्लाई करना है और भी वैकेंसीज एक बार चेक कर लेते हैं। तो ये मैं आ गई हूँ क्रीसेंट पब्लिक स्कूल के वेबसाइट पे। तो यहाँ पे मैंने करियर का ऑप्शन जब यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ देखिए जॉब ओपनिंग्स, और आपको यहाँ पे प्रॉपरली ये भी दिख रहा है कि कैसे कैसे अप्लाई करना है। एक मैं आपको दिखा चुकी हूँ म्यूज़िक टीचर की वैकेंसी, एक है आपकी पोस्ट पीजीटी इंग्लिश, इसमें आपकी हायर क्वालिफिकेशन मतलब पोस्ट ग्रेजुएशन होनी चाहिए अलॉन्ग विद बीएड। एक से तीन साल का एक्सपीरियंस मांगा है। PGT English having experience of teaching English, eleven twelfth अगर आपने क्लासेस पढ़ाई हैं, आपको एक से दो तीन साल का एक्सपीरियंस है तो you can apply. Next vacancy is for the post of PGT mathematics. इसमें भी आपकी पोस्ट ग्रेजुएशन चाहिए होगी मैथ्स में, और अगर आप लोगों ने एक से दो साल इलेवन ट्वेल्थ को पढ़ाया है, आपने बीएड किया है, तो you are eligible for this post. Next vacancy is for the post of PGT physics teacher. Same आपको फिजिक्स ऑनर्स अगर आप लोगों ने किया है, बीएड है, एक से तीन साल का एक्सपीरियंस है ऑफ टीचिंग इलेवन ट्वेल्थ, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। तो ये तीन वैकेंसी तो मैंने आपको यहाँ बताई, एक मैंने म्यूज़िक टीचर की बताई। तो यहाँ पे there are two options to apply. Options ऐसा तो होता है कि हम दोनों में से एक के थ्रू अप्लाई कर दें, या तो हम मेल कर दें या एप्लीकेशन फॉर्म भर दें। पर अगर मैं आपकी जगह होती, मैं होती थी मैं आप लोगों की जगह, तो मैं हमेशा हर एक तरीके से अप्लाई करती थी। मैं कभी भी कोई चांस नहीं छोड़ती थी कि मेरे को कॉल ना आए। तो पहले तो आप ये crescent public school at the rate of Gmail dot com पर अपने लेटेस्ट सीवी को मेल करेंगे। आफ्टर that ये आप लोग क्या करेंगे, इसको भी आप लोग फॉर्म भरेंगे। यहाँ पे अपना नाम लिखना है, आपका email address, security code, your phone number, कौन सी पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, क्वालिफिकेशन, टीचिंग एक्सपीरियंस, और यहाँ पे सबमिट कर देंगे। कुछ ऐसा है नहीं, ठीक है, ज़्यादा लंबा चौड़ा फॉर्म नहीं है, तो डेफिनेटली अप्लाई करिएगा। अब देखते हैं हमारे नेक्स्ट स्कूल की वैकेंसी। यहाँ देखेंगे एक और one more vacancy and it is from Education Point Convent School, Vikas Nagar, Delhi, plot number three and four, Vikas Nagar, Som Bazar road, Uttam Nagar, New Delhi. इसमें आपको ईमेल आईडी भी गिवन है। ये आपकी दो दिन पहले की वैकेंसी है, तो अभी भी इक्कीस तारीख तक आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। And they need NTT teachers, PRT teachers, TGT computer science and TGT science, PGT political science and PGT history. तो ये आपका है E P C S school, E P C school dot three at the rate of Yahoo dot com आप लोगों को। और यहाँ पे देखेंगे कॉन्टैक्ट नंबर भी है, तो अपने लेटेस्ट सीवी को इनके ईमेल आईडी पे और इनका जो ये नंबर है ना, इन दोनों चीज़ों पे आप लोग व्हाट्सएप कर देंगे। और एंड एक चीज़ का ध्यान रखेंगे, इस टाइम पे क्या होता है ना, आ, इस टाइम पे आपका सेशन एंड का टाइम आ गया, ऑलमोस्ट आज सत्रह नवंबर हो गई है। तो इस टाइम पे टीचर्स जो जिनको छोड़ना होता है ड्यू टू एनी रीज़न, चाहे सिक लीव है, चाहे जॉब चेंज है, चाहे मैरिज है, कोई भी हो सकता है, तो इस टाइम पे टीचर्स रिज़ाइन करने लग जाती हैं, तो नए सेशन की तैयारी अभी से स्टार्ट होने लग जाती है, एडवर्टाइजमेंट आने लग जाती है। इसीलिए मैं आप लोगों को बता रही हूँ कि अगर मैं जो भी वैकेंसीज़ बता रही हूँ उसमें अप्लाई करना बिल्कुल ना भूलें। मैंने आप लोगों को तीन स्कूल्स की वैकेंसीज़ बताई हैं। नेक्स्ट वीडियो में मैं तीन चार स्कूल और कोशिश करूँगी बताने की। So till the time, thank you everyone, have a nice day.